Welcome after receiving some requests for providing codes of these videos मैं यहां पे जितनी वीडियोज अपलोड की हैं More or less उन सब का code जो है अभी तक जितना काम हम ने किया उसको मैं आपको provide कर रहा हूँ आपके सामने ये एक website जो है rpubs.com ये RStudio वालों की website है जाहिर दस्गर R code for videos इसको मैं यूट्यूब में लिंक दे दूँगा आपने इस पे क्लिक करना है तो आपको जितनी भी अभी तक mainly हमने codes यूज किये हैं अपनी वीडियोज के दुरान अपने results री प्रोडियूस करने के लिए तो वो वीडियो ये जो है मैंने publish कर दिया आरपब्स पे इस पे तो आप इसको देख सकते हैं तो हम इसमें जो है वो ये देखे कि R code used in video, video 4 में क्या code यूज हूए है तो लाइबरेरी गैप माइंडर, लाइबरेरी गैप माइंडर और ये आप रन कर सकते हैं अपनी उस R code window में तो R studio video 5 में जो code mainly use हूए उसको मैंने यहां पर describe कर दिया है जो data exploration through visualization के लिए code यूज हूए उसको मैंने यहां पर regress कर दिया उपर वाले results चूँकर tables form में आ रहे थे इसलिए मैंने यहां show नहीं किये यह जो tables है यह आपके पास सारे जो graphs है यह मैंने यहां पर display भी कर दिया है आपने देखा कि कल हमने यह जो है वो पिछली वीडियो में इन graphs को explore भी किया था discussion भी की थी तो further exploration के लिए आप मेरी उन videos को देख लीजिए खुछ से सोचिए किस तरह से यह चीज़े move कर रही है तो I hope कि जब यह आप run करेंगे at your own just यहां से copy paste यह course जो है यह gray में मुझूद है यहां पर जब यह hash है इत मींज यह comment है तो जब भी आप comment करेंगे तो यह command run नहीं होगी जब भी hash लगा देंगे तो यह आपके पास code है आप इन course को run कीजिए यहां पर मैंने कल जो है पिछली वीडियो में बहुत बात की है तो please go with that यह मैंने libraries गरे की बात की थी grid extra और parallel कैसे हम graphs को parallelly place कर सकते हैं और इस तरह से यह आपके सामने सारे graphs display हो जाएंगे तो please copy paste these codes if you don't know या फिर इनको देखके तो आप इन results को जो है वो replicate कर सकते हैं तो go ahead thank you for watching, take care